Hello friends, dailyastrotips में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम Aquarius Ascendant यानी कि कुंभ लग्न के कुंडली की बात करेंगे। तो उसका गुण, स्वभाव, तत्व, शुभ रत्न इत्यादि के बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, राशि है कुंभ, स्वामी ग्रह है इसका शनि, ओके, वर्ण है इसका काला, जाति है इसकी शूद्र, स्वरूप है इसका स्थिर, तत्व है इसका वायु, गुण है गुण है इसका तम, दिशा है इसकी पश्चिम, शुभ रत्न है नीलम और पुखराज, वो बाद में बताऊंगा आपको। बल समय है दिन का, डे टाइम, शरीर का अंग है पिंडली, और प्रकृति है ऐसे, प्रकृति है त्रिदोष और गुण है उष्ण, रज और उष्ण गुण। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थोड़ा डिटेल में। तो दोस्तों, जैसे कि हमने जाना कुंभ लग्न का स्वामी शनि है, तो शनि शुभ अवस्था में हो तो जातक मीडियम या ऊंचे कद का हो सकता है, सुंदर, प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा, बुद्धिमान, साधन संपन्न, तीव्र स्मरण शक्ति के गुण हो सकते हैं ऐसे जातक में। दूसरों दूसरों के प्रति दया भाव रखने वाला, परोपकारी, मित्रों और सगे संबंधियों के लिए हर प्रकार की सहायता करने वाला और नए मित्र बनाने वाला, जो हम जिसे कह सकते हैं गुणी मित्र बनाने वाला, ऐसी इसमें कला होगी। मिलनसार होगा, व्यवहार में कुशल होगा, स्पष्टवादी होगा, डायरेक्ट बोलता होगा, कोई पीठ पीछे बात करने वाला नहीं होगा, और मेजॉरिटी केसेस में निस्वार्थ भाव से सेवा करने के लिए तत्पर रहेगा। ठीक है, अपनी योग्यता और प्रबंध योग्यता के बल पे अगर साधन संपन्न है ऐसा जातक, तो देश विदेश जाने के काफ़ी अवसर प्राप्त होंगे और अवश्य जाएगा। आ, अपने गोल लेवल थोड़े से हायर सेट करता है अपने लिए और उन गोल्स की प्राप्ति के लिए काफ़ी हार्ड वर्क करता है और मोस्ट ऑफ द केसेस जीवन में उच्च स्थिति, अच्छा पद, धन, संपत्ति इत्यादि सब सब कुछ प्राप्त करने में सफल रहता है ऐसा जातक। अगर कुंभ लगन में यदि गुरु यानी कि बृहस्पति मित्र हुआ, मित्र श्रेणी में हुआ तो, या शुभ का हुआ तो ऐसा जातक अवश्य ही कोई आ, हम जिसे कह सकते हैं गवर्नमेंट जॉब में हायर ऑफिशियल रैंक पे होगा, जज हो सकता है, ठीक है। अगर बिजनेस में हुआ तो एक हम सक्सेसफुल रिच बिजनेसमैन तक हो सकता है ऐसा जातक। कुछ केसेस में, इन सम केसेस में वो हर जातक की कुंडली स्टडी करने के बाद है, बट इन जनरल केसेस की स्टार्टिंग लाइफ थोड़ी सी संघर्ष पूर्ण रह सकती है, बट वो पर्टिकुलर सबके केस में नहीं हो सकता। और बट संघर्ष का सामना करने के बावजूद भी लास्ट में सक्सेस को प्राप्त करेगा। तो ये है दोस्तों कुंभ लगन के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू। बाकी डिटेल पर्टिकुलर जातक के किया जा सकता है, क्या है क्या नहीं है। शुभ रंग की शुभ जेमस्टोन की बात कर लेते हैं तो नीलम, ब्लू सफायर हम जिसे कह सकते हैं, वो शुभ रंग रहेगा। और स्त्रियों के लिए पुखराज, पुखराज सही रहेगा। बट अगेन कोई भी जेमस्टोन धारण करना है तो एक बार अपनी कुंडली अवश्य किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से या हॉरोस्कोप रीडर से कंसल्ट करें, तभी उसके बाद जेमस्टोन को धारण करें। तो दोस्तों ये रहा कुंभ लगन Aquarius Ascendant का लगन की कुंडली का एक बेसिक सा ओवरव्यू। तो यहीं पे मैं वीडियो समाप्त करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मीन लगन के ऊपर लेके आऊँगा। धन्यवाद।